आज मैं आपके साथ वास्तु से संबंधित एक बहुत ही महत्पून विशे पर विचार शेयर करूँगा हम आजकल भवन के निर्मानकारी में देख रहे हैं कि सामान्यतया भवन की जो छट बनती है वह RCC से बनती है और जब भवन बड़ा होता है लंबाई चोड़ाई में तो एसी इस्तिती में भवन की छट का लोड यानि की भार सहन करने के लिए बीम डालना अति आवश्यक होता है चाहे वह बीम छोटा हो और चाहे वह बीम बड़ा हो इसी परकार भवन भी हमारा आवाशिय रिजिदेंशियल हो सकता है ओफिस का हो सकता है कारिय स्थल का हो सकता है फैक्टरी का हो सकता है कोई भी हो सकता है अब सवाल यह है कि भवन की छत के लिए बीम डालना जरूरी है बीम यदि बड़े होल के लिए बड़े कमरे के लिए रखा गया है बट ने चूरल उसके नीचे चाहे घर पर घर के छत के लिए बीम हो तो घर का मालिक या अन्य कोई सदश्य उठेगा बेठेगा सोएगा कारालया फैक्टरी में है तो कार्य करने वाला कोई भी व्यक्ति उसके नीचे बेठ कर कार्य करेगा ऐसी इस्तिती में यदि बीम के नीचे बेठना सोना या अन्य कोई कार्य संपादित होता है तो उसका क्या प्रभाव जीवन पर व्यापार में ग्रहस्त में पढ़ता है इसके बारे में आपको में जानकारी दूँगा हमेशा ध्यान रखिए कि वास्तु से संबंधित अच्छी और बूरी सभी प्रकार की बाते होती है अगर हमने वास्तु शास्त के सिध्धानतों को ध्यान में रखते हुए उसके नियमों को ध्यान में रखते हुए भवन का निर्मान करवाया है हमें शुब फल प्राप्त होती है लेकिन यदि कहीं पर भवन का निर्मान तो हमने जो निर्मान की प्रक्रिया है उसके अनुसार करवाया परंतु हम उसका प्रियोग वास्तु के नियम एवं सिध्धानतों के अनुसार नहीं कर रहे है तो ऐसी परिस्तिती में हमें अशुब प्रभावों का सामना करना पड़ सकता है हम इस बिंदू पर आगे बढ़े आपसे यही कहूंगा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर कीजिएगा और हमेशा की जैसे एक ही बात आप लोगों से में कहना चाहूंगा कि यदि आपको विश्वास है स्रधा है वास्तु के नियम उसे धानतों पर तो ऐसी परिस्तिती में आप जो मैं आपको बात शेयर कर रहा हूं या करता हूं आप उसे पूरा सुने चलो अब हम अपने मुख्य बिंदू पर आते हैं मान लो कि आप ने एक भवन जो आपके आवाश्य रेजिडेंशियर परपज में काम आएगा या आ रहा है और उसमें एक बड़ा रूम कमरा बनवाया उस कमरे में बीम डलवाना जरूरी था तब वह च्छत पूरी और मजबूत बनती है अब जब बीम डला है और कमरा बड़ा है तो स्वाभाविक है कि वहां आप किसी न किसी रूप में उस कमरे को काम में ले दे हम पहली बात यह मान के चलते हैं कि आप उसे अपने सयन के लिए सोने के काम में लेते हैं यदि आप बीम के नीचे सोते है आपका बेग बीम के ठीक नीचे आता है तो यह पक्की बात मान का चलो कि आपका स्वास्थ ठीक नहीं रहेगा स्वास्थिये पर बुरा प्रभाव आपके पढ़ेगा आप स्वाव से चिड़ चिड़े हो जाएंगे और आपका आत्म बल भी कमचोर होगा सयन कक्ष में यदि आप बीम के नीचे सो रहे है और आपका सिर उसके ठीक नीचे आ रहा है तो स्वाभाविक है कि आपको सिर दर्द की बीमारी हो सकती है यदि आपके पेट के उपर सोते समय आर्शी सी बीम आपके पेट के उपर आ रहा है तो आपको पेट से संबंधित बीमारी हो सकती है मसलन आपको अलसर हो सकता है आपकी आँटों में किसी भी प्रकार की कोई बीमारी हो सकती है यदि सोते समय आपकी इस्तिती ऐसी बनती है कि बीम आपके पेरों के ऊपर आ रहा है तो ऐसी इस्तिती में आपकी जो यात्राएं है वह है चाहे किसी भी उदेश शियाप करें और आपकी जो मॉबिलिटी है गति शीलता है उसमें उरुकाव टेपेदा हो जाएगी बीम यदि रसोई घर में है कहने का मतलब रसोई घर की छत में भी कहीं बीम एसी जगह लगा हुआ है कि उसके नीचे खड़े रहकर या बेट कर कोई न कोई काम करना पड़ता है यदि बीम के ठीक नीचे गेश इस्टू है या खाना खाने के इस्थान के ठीक उपर बीम दला हुआ है तो एसी इस्थिती में निश्चिक रूप से आपके परिवार में आर्थिक इस्थिती में गिरावट आएगी उधार लेने की इस्थिती तेजी से बढ़ जाएगी अगर किशी को आपने पेशा उधार दिया है तो उसकी वसूली के अंदर लिकट समश्या पेदा हो जाएगी यदि कारिय इस्थल पर काराले में फैक्टरी में कहीं बीम डला हुआ है आपके कारिय इस्थल पर और को इंसिडेंस इसा है कि उस बीम के नीचे बेट कर ही आपको काम करना पड़ रहा है पहली बात आपका सिर भारी रहेगा आपके मन पर एक बोज़ सा बना रहेगा आपका जो कॉंफिडेंस लेवल है वह कमजोड़ होगा और इन सबका परिणाम यह होगा कि जो वर्किंग सिस्टम है आपका वह बुरी तरह से प्रभावित हो जाएगा और आपकी जो कारिय परनाली है आपकी जो एफिसियंसी है वह कमजोड़ होगा जहां कारिय करते वक्त कारिय की एफिसियंसी कमजोड़ होती है तो हम यह मान का चलेंगे कि जो उसके रिजल्ट्स है वह भी हमारे एडवर्स यानि की विप्रित होगा आप सारांस में यह समझ लीजिएगा कि यदि आर्शी सी बीम जिस कमरे में आप कारिय कर रहे है आप रहते है खाते पीते सोते है काम करते है चाहे वह घर हो चाहे वह कारिय स्थर हो वहां निश्चिक रूप से यदि आप बीम के ठीक नीचे बेखते है तो आपके स्वास्थे पर चाहे वह मानसिक रूप से हो या शारीरिक रूप से किसी भी प्रकार से आपको निश्चित रूप से कोई न कोई रोग घेर लेगा आपके स्वास्ते पर बुरा प्रभाव पड़ेगा आर्थिक इस्तिती पर बुरा प्रभाव पड़ेगा आपकी नेचर पर बुरा प्रभाव पड़ेगा मुझे उमीद है कि यदि आप यह पुरा सुन रहे हैं मेरी बात को समझ रहे हैं तो आप थोड़ा सा यह परिवतन कर लीजिएगा कि घर में यदि बीम आपके पलंग के ठीक उपर आ रहा है तो आप पलंग को थोड़ा एड़स्ट कर लीजिएगा और बीम के नीचे से हटा अगर ऑफिस में जहां आप काम कर रहे हैं वहां टेबिल कुर्सी आपकी जो इस तरह से लगी हुई है कि आप उसके ठीक नीचे बीम के ठीक नीचे बेट कर आपको काम करना पड़ रहा है तो उसे भी आप दाएंबाएं कर सकते हैं आगे पीछे करके पाम सकते हैं यिदे रसोई घर में हैं तो एस परीसिती में भी आपको स्थान बदलWow लेना चाहिए अगर factory व्गर में कैं और आप ने अभी तक installation मशीन प्लांट का नहीं किया हैं यदि बीम के नीचे हम कोई भी काम करेंगे, किसी भी प्रकार का काम करेंगे, इस्तरी करे या पुरुस करे, बच्चा करे, बच्चा अगर पढ़ाई भी करेगा तो वह भी एक बोज लेकर ही करेगा, इसलिए आप इस बात को ध्यान में रखे और मुझे उमीद है कि आप इस पर विचार करेंगे और अपने जीवन में खुशाली लाने के लिए आप बीम्स के ठीक नीचे नहीं बेठेंगे, कोई कार ये नहीं करेंगे, जैशी पिस्ति